हाय दोस्तों, Puspa's Kitchen में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं कद्दू, परवल, आलू और चने दे के भाजी। ये भाजी खाने में बहुत टेस्टी होता है। आप पूरी के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ खा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं कैसे बनाएँ। ये काबुली चना है, चना 200 ग्राम है, इसको चार घंटा भिगो के दो सीटी लगा के रखी हूँ। हरी मिर्च है छः ठो, अढ़ाई सौ ग्राम कद्दू है, कद्दू को लंबाई में इसे काट ली हूँ। आलू है अढ़ाई सौ ग्राम, इसको भी छोटा छोटा टुकड़ा में मैं काट ली हूँ। पटल है चार पीस, इसको ऐसे छोटा छोटा टुकड़ा में मैं काट ली हूँ। नमक है स्वाद अनुसार, हींग लगेगा एक चौथाई चम्मच, हल्दी है आधा चम्मच, शक्कर लगेगा दो चम्मच और पचफोरन है एक चम्मच और तेल लगेगा पाँच चम्मच। अब मैं कढ़ाई बिठाई हूँ, कढ़ाई मेरा गरम हो गया है। कढ़ाई में मैं रिफाइन ऑयल डाल दी हूँ। ऑयल मेरा गरम हो गया, अब मैं हरी मिर्च को डाल दूँगी। डाल के इसमें पचफोरन भी डाल दूँगी और हींग हींग भी डाल दूँगी। डाल के इसको ज़रा सी पकने दूँगी। अब मैं इसमें पटल को डाल दूँगी, परवल को डाल के इसको दो मिनट तक इसे चलाते हुए भून लूँगी। गैस मेरा अभी हाई फ्लेम में ही रहेगा। देखिए दोस्तों, दो मिनट हो गया है। अब इसमें मैं आलू, कद्दू दे के अच्छे से मिक्स कर लूँगी। गैस का फ्लेम अभी हाई फ्लेम में ही रहेगा। अब इसमें मैं हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार डाल दूँगी। डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
अच्छे से मिक्स कर लूँगी। करके अब गैस को मीडियम करके इसको ढक के थोड़ा देर के लिए पका लूँगी। देखिए दोस्तों, दो तीन मिनट के लिए ढक के रखी थी। अब मैं इसको अच्छे से सब्ज़ी को चला दूँगी। ऐसे भुना हो गया है ज़रा सी। अब इसमें मैं उबले हुए चना को डाल दूँगी। डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसको अब मीडियम गैस में, मीडियम टू लो में ही पकाना है। इसको चलाते रहना है बीच बीच में। अब मैं इसमें शक्कर डाल दूँगी। डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इस आप लोग सब्ज़ी बहुत सारा खाए होंगे, कभी ऐसे ट्राई कीजिए। ये खाने में बहुत टेस्टी होता है और इसमें कोई मसाला भी नहीं पड़ता है। देखिए फिर से मैं इसको चलाती रहूँगी क्योंकि नीचे जल जाएगा, पानी भी नहीं पड़ेगा, इसीलिए इसको बीच बीच में चलाते रहना है। अब मैं गैस को लो करके इसको पकाऊंगी, एकदम भाजी होगा। देखिए आलू मेरा इसे गला की नहीं देख लूँगी एक बार, क्योंकि यहाँ पटा परवल भी गल जाएगा, कद्दू भी गल जाएगा, चना भी उबला हुआ है, इसीलिए देखिए दोस्तों अब मेरा भाजी बनके तैयार हो गया है। अब मैं निकाल लूँगी। ऐसे ही होना चाहिए। एक खा देखिए बन के तैयार हो गया है। आप लोग भी बनाइए, बनाकर खाइए और कैसा बना है मेरे कमेंट सेक्शन में बताना नहीं भूलिएगा। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों please please like share and subscribe कर दीजिएगा। मेरे वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।